Now and press the bell icon. Never miss an update.
Namaskar dosto, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप my11circle में kyc कैसे अपनी वेरीफाई कर सकते हैं। बिल्कुल आपको सिंपल यहां पे तरीका बताने वाला हूं कि आप अपनी kyc कैसे वेरीफाई कर सकते हैं my11circle में। आपको कोई भी दूसरा वीडियो की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए आपको सिंपल तरीके में आप इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल बताने वाला। तो जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको उस ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बॉटम पे नीचे आपको देख सकते हैं होम, रेफरल एंड प्रमोशन या मोर की ऑप्शन देखने को मिल रही होगी। यहाँ पे देख सकते हैं बॉटम पे आपको राइट साइड मोर की ऑप्शन देखने को मिल रही होगी, आपको उस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं विड्रा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं विड्रा पे आपको क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या करना आपको, यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वेस्ट विड्रा पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों ध्यान देना, यहाँ पे आपको क्या करना, फर्स्ट नेम यहाँ पे लिखना। फर्स्ट नेम आपको ये नहीं है कि अपना यहाँ पे निक नेम डाल देना, आपको जो आपके आधार कार्ड पे आप, आपका नेम है वो आपको फर्स्ट नेम यहाँ पे लिख देना। जैसे अभी मैं अपने भाई का यहाँ पे डिटेल लिख रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे फर्स्ट नेम वही लिखना आपको जो आधार कार्ड पे है, एंड लास्ट नेम भी आपको वही लिखना जो Aadhaar card. Date of birth ही आपको यहाँ पे वही चूज़ करनी है जो आपके आधार कार्ड के यहाँ पे बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। ध्यान देना दोस्तों, मोबाइल नंबर आपको वही डालना जो आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको अपना first name, last name, date of birth, अपना पूरा एड्रेस आपको यहाँ पे फिल कर देना एंड आपको pin code, district, state and mobile number यहाँ पे दे देना। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं नीचे यहाँ पे चेंज पासवर्ड, तो आपको अपना पासवर्ड है जो चेंज कर लेना। पे क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं आपका नेक्स्ट यहाँ पे पेज पे ओपन हो जाएगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों आपको बैंक अकाउंट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं बैंक अकाउंट पे आपको क्लिक कर देना। यहाँ पे आपको करना क्या, यहाँ पे यूपीआई की ऑप्शन भी आपको देखने को मिल रही है। अगर आपको यूपीआई आईडी यहाँ पे इंटर करनी है वो भी कर सकते हैं, लेकिन आप कोशिश करिए कि आप अपना बैंक अकाउंट ही यहाँ पे लिंक करिए। यहाँ पे आपको अपना देख सकते हैं आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे फिल कर लेना। यहाँ पे दोस्तों मैंने अपना बैंक अकाउंट आपको दोबारा अपना री इंटर बैंक अकाउंट, दोबारा आपको पहले अपना बैंक अकाउंट, दोबारा आपको अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे री इंटर करना है। नीचे आप देख सकते हैं आपको आईएफएससी कोड यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, आपको अपना यहाँ पे आईएफएससी कोड यहाँ पे फिल कर लेना। अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं, आप देख सकते हैं आपको अपना यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट नंबर, दोबारा अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड यहाँ पे आपको अपनी ब्रांच सेलेक्ट कर लेनी है एंड नीचे आपको सेव की ऑप्शन देखने को मिल रही होगी, तो आपको सेव पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक ओटीपी मिलेगा जो आपके मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी मिल जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों आपका ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर लेना। फिल करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो बैंक अकाउंट है ऐसे मैंने अपने my11circle में यहाँ पे देख सकते हैं kyc कंप्लीट। यहाँ पे देख सकते हैं प्रोसीड टू आधार कार्ड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आपको नेक्स्ट की ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्लिक पिक्चर, अपलोड पिक्चर, अगर आपको क्लिक करनी है तो क्लिक कर सकते हैं एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों आपको अपने आधार कार्ड की फ्रंट एंड बैक साइड की दोनों की यहाँ पे आपको पिक्चर क्लिक करके अपलोड कर देनी है। नीचे आपको सबमिट की ऑप्शन देखने को मिलेगी, आपको सबमिट पे क्लिक कर लेना। अब दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट स्टेप का वेट करना होगा, उसके बाद ही नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे ओके कर देना आपको। अब दोबारा मैं यहाँ पे मोर पे जाऊँगा, विड्रा पे एंड रिक्वेस्ट विड्रा पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे मैसेज देखने को मिल रहा होगा। दोस्तों बिल्कुल सिंपल आपको वे बताया कि आपको दूसरी वीडियो देखने की आपको ज़रूरत ना पड़े। यहाँ पे देख सकते हैं congratulation your KYC document has been successfully verified. तो आपका जैसे मैंने आपको बताया ऐसे आप अपना kyc कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बैंक डिटेल देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों आप अपना बैंक अकाउंट ऐसे वेरीफाई कर सकते हैं, kyc ऐसे कंप्लीट कर सकते हैं।